प्रिक्षा का आयोजन चत्तिजगर विभिन स्कूलों में सिक्षकों की कमी को देखते हुए परिक्षा का आयोजन चत्तिजगर विफसाइक परिक्षा मंडल के द्वारा किया गया पंदरा से बीस दिनों में इसका परिणाम भी जारी कर दिया गया परिणाम जारी करने के पस्चाथ एक मेरिट लिस्ट तयार की गई और व्यह मेरिट लिस्ट चत्तिजगर लोग सिक्षन संचनला को भीज दी गई तत्पस्चात दस्तावेज परिक्षन के लिए प्रक्रिया प्रारम्भ हुई मेरिट लिष्ट में विश्यों में विभिनस समवग जैसे H.T.E.C.O.B.C. और जर्नर के लिए रैंक के आधार पर एक मेरिट लिष्ट तयार की गई दस्तावेज परिक्षन के प्रक्रिया तत्पस्चात प्रारम्भ की गई तो दोस्तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सकाइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे तो दोस्तो दस्तावेज परिक्षन की प्रक्रिया पांच नवंबर 2019 रसायन सास्र से प्रारम भोकर 11 नवंबर 2019 अंग्रेजी में जाकर थमा तो दोस्तो आएए जानते हैं इस वीडियो में की दस्तावेज परिक्षन के दोरान विभिन्न विश्यों में कितने अभ्यार्थी अनुपस्तित रहे तो रसायन सास्र में 38 अभ्यार्थी अनुपस्तित रहे कॉमर्स में 49, गडीत में 6, फिजिक्स में 46, बाइलोजी में 49 और अंग्रेजी में 49 अभ्यार्थी अनुपस्थित रहे तो दोस्तो अब यहां देखना पड़ेगा कि लोग से लोग क्योंकि दस्तावेच परिक्षन के दौरान जितने पद है उससे अत्रिक्त अभ्यार्थियों को बुलाया गया था और देखा गया कि अभ्यार्थियों की संख्या सबसे जादा समान्य वर्ग में थी और समान्य वर्ग में बुलाने का रिजन ये था कि वहाँ OBC की संख्या अधीक थी यदि OBC वाले को समान्य वर्ग में पद नहीं मिलता तो वह अपने कैटिगरी में आ जाएगा वही अनुसूची जन जाती में 10 से 15 अभ्यार्थियों को ही अत्रिक्त बुलाया गया था यदि यहां पद संख्या समान्य वर्गों को छोड़ करके हैना उसमें संभावना कम लग रहा है हो सके तो उसमें भी बुलाया जा सकता है लेकिन जादा संभावना जो है कैटिगरी में बुलाया जा सकता है और उसके लिए मेरिट लिस्ट तयार की जा सकती है अब यहां देखना होगा कि पद जितने हैं उतने अभ्यार्थियों को लेना है और वेरिफिकेशन के दौरान यदि पद से कम अभ्यार्थि मिलते हैं तब ही जाकर मेरिट लिस्ट तयार की जावेगी पुनह और फिर दस्तावेज प्रक्रिया प्राराम होगी लेकिन उसकी संभावना बहुत कम लग रहा है क्योंकि जो इसकी भरती प्रक्रिया जो है दिसंबर में होनी की संभावना है है ना तो मेरिट लिष्ट और निकालने की संभावना सायद नहीं पड़ेगी आप लोगोंने बहुत कॉमेंट किया था कि सर क्या मेरिट लिष्ट और निकाली जाएगी तो इसका निर्ण है तो लोक सिक्षन संचनाला ही करेगा कि निकालना है कि नहीं और जो अभ्यार्थी अनुपस्तित है क्या वहां किसी एक संवर्ग से है या भिन भिन संवर्ग से होगा तो merit list निकालने की संभावना कम हो जाएगी क्योंकि उसमें अत्रिक्त अभ्यार्थी को बुलाया गया है क्योंकि वो लोग भी चाहते थे कि इस प्रक्रिया में ज़्यादा लंबा ना हो और आसानी से ये प्रक्रिया जो है कंप्लीट हो जाए और निकती बहुत जल दी जा सके यदि merit list में, wetting list देना है कुछ लोगों को wetting देना है तो इसी में से wetting दिया जाएगा मैं ऐसा मानता हूँ, ये मेरा विचार हो सकता है क्योंकि इसका निर्णा है तो लोग सिक्षन संचनला ही करेगा तो संभावना बहुत कम है merit list और निकलने की और आसा करते हैं कि निकल जाए जिन लोग last border में है हना उनका भी भला हो जाए तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा, comment करके जरूर बताईएगा और दोस्तो ध्यान रहे, अपने दोस्तों तक वीडियो की link share करना ना भूले जै हिन, जै भारत, जै 36 गर थैंकि दोस्तो